हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज हम बना रहें टेस्टी एक्जॉटिक रेसिपी जो ड्रमस्टिक ब्रिंजल कैप्शिकम्स पोटाटोस तमाटो इत्य सारी वेजिटेबल से बनती है और बहुत ही डिलीशिस और क्विक रेसिपी है तो चलो इसके लिए हमने ये दो ड्रमस्टिंग को बड़ा इस तरह से चिल के काट लिया है और पाव किलो बैगन ले लिया है तू पटाटो तू कैप्सिकम ले लिया है इस तरह से इसे कट करकी पानी में भीगा के रखा है आप चाहे तो इसमें मटर भी ले सकते हो आप अपनी चॉइस के और भी सारे बहुत ही सिम्पल रसीपी इसके लिए हमने एक बरतन में ऑईल गरम कर लिया है और हमने टू अनियन को फाइनली चॉप किया बारिक बारिक और साथ साथ ग्रीन चिल्ली को चॉप किया है और कुछ कड़ी पत्ता लेगे गरम तेल में इसे दाल देगे अब इसे हमें अब यह हमने टू टमाटो को चॉप कर लिया है और एक बड़ा चमज हम गार्लिक का लेगे और एक चमज हम रेड चिली पाउडर लेगे और हाफ चमज हमें हल्दी पाउडर दालना है इसमें बस इतनी से इंक्रियंट यह देखिए अब हम अनियन में सॉल्ट दाल देगे और चला लेगे यह हमारा गुल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें टमाटो और मसाला दाल देगे जो हमने दिखाया था आपको इसे चला लेगे यह एक्चुली मेरी मॉम की रेसिपी है यह देखिए और इनके हाथ का स्वात बहुत ही गजब रहता है तो यह सारी की सारी वेज़ी को हम इसमें दाल देगे इन्हें अच्छी तरह से इला लेगे सबको मिक्स करना है बस कितनी सिंपल है देखाना आपने लेकिन टेस्ट इतना गजब का है कि घर में सभी को बहुत पसंद आएगी जरूर इस रेसिपी को आप ट्राय करना अब हम इसमें एक गलास पानी दाल देगे ताकि हमारी सब सबजी अच्छी तरह से कुखो जाए इसे हम ढखके दस मिनिट के लिए मीडियम आज पर पकने देगे तो देखा आपने कितने क्विक रेसिपी और बहुत ही टेस्टी है माउट वाटरिंग है दोस्तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राय करो मॉम की रेसिपी स्पेशल है बहुत ही सिंपल है क्विक है अगर आप हंगरी हो तो इसे जरूर बनाना सबकी फैवरेट चोईस की वे